तो फ्रेंड्स, फिर एक बहन भाई के ऊपर उठाया गया है सवाल, फिर एक बहन की मर्यादा पे सवाल उठाए गए हैं, फिर एक बहन ने अपने हक के लिए अपनी आवाज़ ऊंची की है। क्या है, आइए पूरा मैटर बताते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। तो भाई एक हस्बैंड वाइफ थे जिन्होंने जीना हराम करा हुआ था और वो गलत गलत उल्टे सीधे एलिगेशंस लगा रहे थे, ना जाने कितनी चीज़ों को उल्टा सीधा बकवास करे जा रहे थे, वीडियो पे वीडियो डाल रहे थे। तो एक बहन के खिलाफ, एक भाई के खिलाफ उल्टे सीधे उनके रिश्तों में शक करके ना जाने क्या क्या बवाल सवाल बक बका के। लेकिन उसके बाद जब एक बहन ने आवाज़ उठाई, भाई ने आवाज़ उठाई अपनी बहन को प्रोटेक्ट करने के लिए, लीगल लिया, तो जब जाके वो लोग शांत हुए। तो देखो, होता है ना अपने हक के लिए, जब अपने हक के लिए सपना खड़ी हुई, उन्होंने अपनी ऑडियंस के साथ, अपने सपोर्टर्स के साथ मिलकर ये गुहार लगाई कि इस वीडियो को इतना ज़्यादा फैला दो जिससे कि उनकी जो बोलती है वो बंद हो जाए और वो उनकी हरकतों पर रोकथाम लगे। और तुरंत ये रोकथाम लगी भी। ना केवल वो सामने आके उन्होंने माफ़ी मांगी, बल्कि वीडियो डालना भी बंद कर दिया, अनाप शनाप बकना भी बंद कर दिया, क्योंकि उनके अनाप शनाप बकने से क्या हो रहा था कि लोग वहाँ पर जुड़ रहे थे, गलत सलत कमेंट कर रहे थे और उससे जो सपना की इमेज थी वो डाउन हो रही थी। किसी को ऐसे सताना जिसके कोई आगे पीछे ना हो, जो खुद अपनी ज़िंदगी से जूझ रहे हों उन लोगों को। और ऐसे ही एक और बहन है neha Ashish tiwari, जिनका नाम भी उनके मुंह बोले भाई के साथ जोड़ा जा रहा है और लोग गंद बक रहे हैं, अनाप शनाप बक रहे हैं भाई। तो भाई ये सब एक वीडियो बन रही है, दो वीडियो बन रही है, आपस में लोगों की कंट्रोवर्सी हो रही है, बेचारी को उनको बीच में फंसाया जा रहा है, जबकि उनका लेना देना भी नहीं है। वो उनका भाई के साथ उनका नाता है, बहुत अच्छी बॉन्डिंग है, राखी बांधते हैं, वो एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं, दोनों की फैमिली में बहुत अच्छी बॉन्डिंग है, प्यार है। लेकिन नहीं, लोगों को गंद दिखाई देता है, लोगों को दिखाई नहीं देता, पता नहीं क्या आंखों पे पट्टी बांधकर औरतें व्लॉग देखती हैं कि जो उनको ना जाने वो चीज़ें कौन सी दिख जाती हैं जो चीज़ होती ही नहीं है। और जब खुद के लोग कलीग लोग होते हैं ना, जब वो इस गंदगी को और हवा देते हैं, आग भड़काते हैं, बहुत सारी चीज़ें तो ये भी सुनने में आई थी कि उन्हीं के कलीग्स ने, जो उनके ग्रुप के लोग थे, उन्होंने ही चीज़ें जो है ना रिएक्शन चैनल वालों को प्रोवाइड कराई हैं कि लोग इनको देखो, बातें करो। छी, इतनी गंदी बातें कि बंद कमरे में शर्म नहीं आई बात करते हुए, वो भी एक बहन भाई के पवित्र रिश्ते के लिए, वो हिंदू फैमिली से होने के बावजूद भी, जहां बहन भाई के रिश्ते को, एक कच्चे धागे के रिश्ते को भी इतना पवित्र माना जाता है। और सही बताऊँ ना, इतनी पॉजिटिव वाइब आती है। आप देखोगे ना neha Ashish tiwari के जब वो व्लॉग्स वो डालती हैं अपने भाभी के साथ, अपनी मम्मी के साथ, हंसते बोलते अपनी प्यारी सी गुड़िया के साथ, अपने भाई के साथ, उन बहन भाई की बॉन्डिंग देखकर ना वाकई लगता है कोई बनावटी चीज़ नहीं। मैं इतने लोगों पर रिएक्शन देती हूँ, इतने लोगों के मैं फॉलो करती हूँ, देखती हूँ, लेकिन मुझे जितनी पॉजिटिव वाइब उनके व्लॉग्स देखकर आती है ना, शायद ही किसी और के व्लॉग देख कर आती हो। लोगों के बनावटी दिखाई दे जाते हैं, ये दिख जाता है कि भाई ये सिर्फ ब्लॉग के लिए कर रहे हैं, ये रीटेक करके कर रहे हैं, ये हिपोक्रेसी है। बहुत सारे लोगों पे मैं रिएक्शन देती हूँ, लेकिन जितनी अच्छा लगता है ना इनके व्लॉग्स देखना, भले वो आठ मिनट के हो, दस मिनट के हो, वो जो भी कुछ कर रहे हैं, हंस रहे हैं, बोल रहे हैं, जो भी कुछ दिखा रहे हैं, वो नेचुरल लगता है। जो हो रहा होता है कोई बनावटी नहीं है। और वो इस बात को कहती भी हैं कि मैंने बहुत मेहनत की है इस चीज़ के लिए, और आज वाकई में उन्होंने बहुत मेहनत की है और बहुत मेहनत से इस मुकाम को हासिल किया है। लेकिन कोई भी ऐरा गैरा आ जाए और उस मुकाम को उनको जो है उनको नाकाम करने की कोशिश करे। बहुत सारी चीज़ें समझ में आई जब मैंने इनको डीपली फॉलो किया, और भी चीज़ें ऑब्जर्व की, और भी चीज़ें देखी, तो इनके खुद के जो ग्रुप के लोग थे वो ही एक दूसरे की टांग खिंचाई करने में, एक दूसरे को नीचा गिराने में, एक दूसरे को जलील करने में, एक दूसरे को बदनाम करने में, उल्टी सीधी हरकतें लगे पड़े, शर्म नहीं आती बिल्कुल भी। जिनके साथ जो है हर चीज़ शेयर की है, हंसना बोलना, इतनी सारी रील्स बनाई हुई हैं, फ़ोटो शेयर किए हुए हैं, मूवमेंट शेयर किए हुए हैं, बाद में फिर उनको बदनाम कर दो जब उनसे काम निकल जाए। हमें तो बहुत सारी चीज़ें ये भी समझ में आई हैं कि भाई नेहा एक बहुत अच्छा अपना एक फ़ैन फॉलोइंग रखती हैं और उनके चेहरे का एक अलग ही ऑरा है और लोग जो है उनका फ़ायदा उठाना चाहते हैं और उनके फेम का फ़ायदा उठाना चाहते हैं, इसीलिए उनको अपनी वीडियो में फीचर करते थे, उनके साथ रील्स बना रहे हैं और बाद में फिर बैक स्टेपिंग भी की है। मतलब वही जो अपना कलीग है, वही जो अपनी सहेली है, फिर उसको बदनाम करते हुए, उसकी इज्जत को उछालते हुए ज़रा भी लोगों को शर्म नहीं आई। और तो और कोई वीडियो है जिस वीडियो में मैं तो वो इतने सारे रिएक्शन चैनल वालों के पास पहुंचा दी गई है, स्पेशली पहुंचा दी गई है कि इस वीडियो को लगाओ और बदनाम करो, शर्म नहीं आती। एक इस तरह की एक लेडी जो खुद अपने पैरों पे खड़ी हो रही हैं, अपनी ज़िंदगी में खुद अच्छे से सर्वाइव कर रही हैं और अपनी ज़िंदगी की गाड़ी को पटरी पर लेकर आ रही हैं, अपनी बच्ची के साथ मिलके हंसी खुशी जो है अपनी ज़िंदगी को बसर कर रही है, लोगों से देखा नहीं जाता बिल्कुल भी। क्यों ऐसे परेशान को जो पहले से ही परेशान हो या पहले से ही सताए हुए उन लोगों को और ज़्यादा सताया जाता है। सही बताऊँ ना, मुझे तो उनको देखकर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और ये चीज़ देखकर तो मुझे और भी ज़्यादा अच्छा लगा कि उन्होंने अपने लिए स्टैंड लिया। हालांकि उनके भाई, दोनों भाई, मैं तो ये कहूँगी क्योंकि मैंने उनको भी देखा है बोलते हुए जिनके ऊपर एलिगेशंस लगाए गए हैं, उनकी भी मैंने कुछ कुछ वीडियो देखी है, लेकिन उनके जो रियल भाई हैं, भाई मैंने इतना भाई बहन का बॉन्डिंग जो है ना वाकई में वो ऐसा देखा जैसे मेरा मेरे भाई बहनों के साथ में है। तो है वो दिखता है रियल है, कोई फेक नहीं है, कोई बनावटी नहीं है, कोई जो है रीटेक वाला नहीं है, कोई हिपोक्रेसी नहीं है कि दिखाने को कुछ और है करने को कुछ और है। और भाई उनका ऑरा ऐसा है कि जिसके साथ वो दोस्ती करती हैं ना, उनसे दिल से भी निभाती है। मैंने देखा है नीतू मेहना को उनके साथ, उनकी क्या भाई एक छोटा सा व्लॉग देखा मैंने जिसमें उन्होंने एक थोड़े से टाइम के लिए उनको उन, उन्होंने बुलाया और वो फटाफट दौड़ी चली आई।
ऐसा कोई तभी कर सकता है जब दिल के साथ बहुत अच्छी बॉन्डिंग हो आपकी और बहुत ही अच्छा नाता रिश्ता हो। और ऐसा कोई तभी कर सकता है जब सामने वाला अच्छा हो। और भाई इनकी अच्छाई का अगर फ़ायदा उठाया जाए, उनकी चुप्पी का फ़ायदा उठाया जाए, क्योंकि वो किसी को कुछ नहीं बोलती हैं, वो अपने काम पर फोकस रखती हैं, वो सिर्फ अपने मेहनत पर बिलीव करती हैं, तो लोग उनको चैन से जीने नहीं दे रहे। लेकिन ये जानकर मुझे बहुत अच्छा लगा कि उन्होंने अपने लिए आवाज़ उठाई और उन्होंने उनको मुंह तोड़ जवाब दिया जो उनको बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं या उनके चरित्र पर उंगली उठाने की कोशिश कर रहे हैं या उनसे बेमतलब के भी सवाल उठा रहे हैं। मैंने देखा एक रिएक्शन चैनल वाले का वीडियो जिसके नीचे उन्होंने कमेंट किया हुआ था, उन्होंने भी कमेंट किया हुआ था, उनकी भाभी ने भी कमेंट किया हुआ था। तो ये देखिए, मैं ये कमेंट यहाँ पर लगा देती हूँ। जब उन्होंने वो वीडियो डाली है तो उन्होंने वो वीडियो देखी है, जिस तरह के भद्दे से सवाल उठा रही हैं ना, वो उनसे कुछ पूछ रही हैं कि ये बताओ वो बताओ। अरे भाई ये तो देखो, पहली बात तो तुम्हें वीडियो बनाने की तमीज़ नहीं है, मुँह उठा के आप मैक्सी पहनकर ऐसे सामने आ जाते हो और इसको रिएक्शन चैनल कहते हैं। रिएक्शन देना होता है जो आप न्यूट्रल चीज़ों को होते थे, कम से कम अपनी आंखों का और अपनी बुद्धि का, अपनी अकल का इस्तेमाल तो करो। जैसे लखन ने और जैसे सपना ने, दोनों बहन भाई ने मिलकर अपने लिए स्टैंड लिया और उसको सबक सिखाया और उनका मुंह तोड़ जवाब दिया, वैसे ही इन्होंने भी अपना उसको स्टैंड लिया और लीगल एक्शन लिया। और मैं तो कहूँ रिपोर्ट मारो ऐसे चैनल्स की और उनके लिए लीगल एक्शन लो। और भी कोई अगर ऐसा है जो बिना वजह की भी एक औरत के लांछन लगा रहा है, उनको गलत एलिगेशंस लगा रहा है, ज़बरदस्ती की उनके लिए सवाल उठा रहा है जस्ट because क्योंकि उनको थोड़े से व्यूज़ चाहिए। मैं भी रिएक्शन चैनल वाली हूँ, मैं भी रिएक्शन देती हूँ, लेकिन मैं उन चीज़ों को देखती हूँ, मैं उनका साथ देती हूँ जो सही है। और मैं ये देखती हूँ, मैं अपनी अकल और बुद्धि का इस्तेमाल करती हूँ। मैं ऐसे नहीं कि बहती गंगा में हाथ धो लिए तो बस बह लिए, नहीं, मैं चीज़ों को पहले ऑब्जर्व करती हूँ। बहुत दिन से था मुझे इन पर रिएक्शन दे रहा था, मैं इनको बहुत चीज़ों को काफ़ी टाइम से फॉलो करी थी, लेकिन मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनाई क्योंकि जब तक मैं डीपली जान ना लूँ, पहचान ना, अपनी आंखों से ये ना देख लूँ कि क्या चीज़ें दिखाई जा रही हैं, क्या चीज़ें सही हैं, क्या चीज़ सही है, क्योंकि अपना भी एक नज़रिया होता है जिससे ये समझ में आ जाता है what is wrong what is right, और क्या दिखावा है और क्या एक्चुअल में है। तो उन्होंने अपनी वीडियो में गाँव की शांति का नाम लिया, मतलब गांव की शांति का चैनल मैंने भी देखा है, बहुत बार उनकी वीडियोस भी देखी हैं, इंस्टाग्राम पे भी उनकी बहुत सारी रील्स वगैरह देखी हैं। उन्होंने उनका नाम ड्रैग किया तो उन्होंने भी उनको वहाँ पे कमेंट किया और ये कहा कि आपने शांति का नाम लिया है और मैं तो आपको जानती भी नहीं हूँ, तो मेरा नाम इसमें ड्रैग मत करो और अपनी नेक्स्ट वीडियो में प्लीज़ क्लियर करो कि आप कौन सी शांति का नाम ले रहे हो। मतलब उन्होंने उनका नाम लिया और उन्होंने अपने नाम को क्लियर करने के लिए वहाँ पर उनसे अपील की। मतलब वो हर किसी को सान रही है भाई, हर किसी को सान रही है ये औरत। लोग भर भर के यही कमेंट कर रहे हैं, तुम जैसी औरत को शर्म आनी चाहिए, तुम्हें शर्म नहीं आती है, डूब के मर जाओ, ये वो फलाना ढिमाका, इतने बैड कमेंट्स आ रहे हैं इसको। और अब तो मुझे लग रहा है, लगता है ये शायद ये पगला भी गई है, क्योंकि जब लोग इसको कमेंट कर रहे हैं ना, क्यों बिना मतलब के झूठ बोल रही हो, तुम जानती भी हो, आधी अधूरी वीडियो किसी पर उंगली उठा रही हो, ऐसे ऐसी उठा दोगी उंगली, तो उसके रिप्लाई में क्या कह रही है, टेंशन मत लीजिए दीदी, मेरा तो मोटिव ही है यूट्यूब को बैन करवाना है। तो भाई हाँ, क्या तुम गंद बकने के लिए है, जो तुम जो यहाँ पे गंदगी उगलने के लिए आई हो, तो फिर क्यों कर रही हो, सीधा अपने चैनल को डिलीट मारो।
बैन क्यों करवाना, किसी को गंदगी में क्यों डालना, किसी के ऊपर लांछन क्यों लगाना, सवाल क्यों उठाना? तुम्हें यूट्यूब से जाना ना, सीधा अपने चैनल को डिलीट मारो और निकल लो। पर नेहा ने स्टैंड लिया, उनकी वीडियो पे जाके कमेंट किया, उनका कमेंट में भी यहाँ पे लगा देती हूँ। उन्होंने लिखा है आपका चैनल साइबर में रिपोर्ट किया जा चुका है, ये जो घटिया थंबनेल डाला है ना उससे केस और मजबूत हो गया, क्योंकि अभी तक तो आपका कमेंट था, अब वीडियो और थंबनेल भी आपका चैनल जाएगा और आप भी जाओगे। उसके रिप्लाई में भी भाई ये औरत बहस कर रही है, बजाय इसके कि अपनी गलती मानने के या उन चीज़ों को क्लियर कर देने के या फिर हटा देने के, ना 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 ना, पीछे पड़ गई है, क्योंकि ये उनको सपोर्ट कर रही है जिन लोगों से ये शुरुआत हुई है इस कंट्रोवर्सी की। यानी कि कह रही है, दावा कर रही है कि मुझे वीडियो प्रोवाइड कराई गई है और इसलिए वो वीडियो जो है मेरे पास है, लेकिन मैं चुप बैठी हुई थी, लेकिन अब मैं चुप नहीं बैठूंगी क्योंकि अब ये सोशल मीडिया पे चीज़ें फैल गई हैं। यानी कि आश-, neha Ashish tiwari के भाई ने ये वीडियो अपलोड कर दी है, अब मुझे कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि उन्होंने भी फ्रस्ट्रेट होकर, क्योंकि उस वीडियो के थ्रू उनको ब्लैकमेल किया जा रहा था कि मैं ये वीडियो वायरल कर दूंगी तो फिर neha Ashish tiwari कहीं पर मुंह दिखाने लायक नहीं रहेंगी, ये नहीं होगा वो नहीं होगा। और क्या था उस वीडियो में? कुछ भी नहीं था। वो बस अपनी उन मुंह बोली भाभी को जो कि उन पर गुस्सा निकाल रही थी, उनको डांट रही थी हक के साथ, पूरे हक के साथ, क्योंकि जब वो इतने ज़्यादा डिप्रेशन में चली गई थी और वो अंट संट सोच रही थी, उल्टा सीधा सोच रही थी, वो उनको डांट रही थी। और वो ये भी बता रही थी कि उस वीडियो कॉल पे अकेली नहीं थी, वहाँ चार लोग जुड़े हुए थे। वीडियो जिसने भी दिखाया है वो पूरी तरह से वीडियो नहीं दिखाया है, क्योंकि उसमें था क्या, एक बंदा बाहर से रिकॉर्ड कर रहा था, वीडियो कॉल पर बात हो रही थी जिसमें मनीषा भी थी और दो, दो तीन क्रिएटर और भी थे, यानी कि सबके सामने ये सारी बातें हो रही थी, कोई ये बंद कमरे में छुपे कमरे में नहीं हो रही थी, और जब हो रही थी तो सबके सामने हो रही थी और पूरे हक के साथ। भाई जब वो उनको बेटी की तरह से मानती हैं, अपने भाई को भाई मानती है, क्योंकि वो उम्र में बहुत ज़्यादा छोटी है, तो वो कहती हुई नजर आई थी कि मैं उसको भाभी नहीं बेटी की तरह से मानती हूँ, तो उनको पूरा हक भी बनता है। इतने दिन का नाता भी है, जब वो अंट संट सोच रही हैं, सोच सोच के अपनी तबीयत भी ख़राब कर रही हैं, गलत चीज़ों में इन्फ्लुएंस आकर वो सवाल उठा रही हैं, तो उनको पूरा हक बनता है भाई उनको डांटने का, फटकारने का, उनको चीज़ें बताने का और एलिगेशंस लगाने का। अरे हर किसी के मुंह से यही निकल जाएगा कि ऐसा क्या है तेरे पति में, उसमें कौन सी बड़ी बात हो गई। सबसे पहले एक ही सवाल निकलता है कि तू जो अपने पति का नाम और गुणगान गा रही है कि तेरे पति के साथ नाम जोड़ रही है, तो ऐसा है क्या तेरे पति में, तो क्या गलत कहा ये उन्होंने। लेकिन उन्होंने अपने लिए स्टैंड लिया। और मैं तो यही कहूँगी neha Ashish tiwari जी, अगर मेरी वीडियो आप तक पहुँच रही है तो ऐसे लोगों को छोड़ना नहीं चाहिए। जैसे सपना ने एक्शन लिया, जैसे लखन भैया ने एक्शन लिया, ऐसे ही आप भी एक्शन लीजिए और प्लीज़ इनकी साइबर सेल में कंप्लेन कीजिए और इनकी एफआईआर करवाइए। और अपनी जो ऑडियंस है, ऐसे नहीं आप, आप बोल रहे हो ना मेरा नाम मत लीजिए, मेरा थंबनेल मत लगाइए, मुझे इसमें ड्रैग मत कीजिए, नहीं, आपकी जो आर्मी है ना, जो आपने इतना मेहनत करके जो अपना इतना बड़ा कारवां जमा किया है ना, आपके जो अपने सपोर्टर हैं, आपके चाहने वाले हैं, आपके प्यार करने वाले हैं, सिर्फ एक बार उनसे कहिए कि मेरा सपोर्ट कीजिए और वो देखो भर भर के आपको ऐसे सपोर्ट करेंगे कि इन जैसे चैनल वालों के चैनल चले जाएंगे। जैसे एक को सबक मिल गया है ना, ऐसे इन जैसी औरतों को भी सबक बहुत जल्दी मिल जाएगा। आपको तो शायद ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी इसके खिलाफ एफआईआर कराने की। आपकी जो आर्मी है, जो आपके सपोर्टर हैं, जो आपकी जो इतने सारे फॉलोअर्स हैं जो आपसे जेन्युइनली प्यार करते हैं ना, वो आपके लिए उनसे इतनी ज़्यादा उनको इतना परेशान कर देंगे कि उसको खुद चैनल छोड़कर यहाँ से भागना पड़ेगा। तो किसी को रोकिए मत प्लीज़, ये कह करके ना आप मेरा नाम लीजिए, ना मुझे ड्रैग कीजिए, ना मेरा थंबनेल लगाइए। अपने सपोर्टर को सिर्फ एक बार बोलिए कि मुझे आपसे आपकी हेल्प चाहिए, और फिर देखिए आपकी हेल्प के लिए ऐसे चैनलों को मिनटों सेकंडों में गायब होते देर नहीं लगेगी। लेकिन मुझे अच्छा लगा आपने अपने लिए स्टैंड लिया आपके भाई का, और वीडियो देख के वाकई में दिल खुश हो गया, क्योंकि ऐसे लोगों को छोड़ना नहीं चाहिए, उन लोगों को कस कस के इसी तरह से मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए। क्योंकि हम जब पाक दामन हैं, हम जब साफ़ सुथरे हैं, जब हमारा रिश्ता सही है, तो तुम लोग कौन होते हो हमारे लिए सवाल उठाने वाले? तुम्हें हक किसने दिया है? तो बस इसी हिम्मत के साथ डटे रहिए और अपने प्यारे प्यारे से व्लॉग इसी तरह से अपलोड करते रहिएगा। हमें अच्छा लगता है आपके व्लॉग्स देखकर, उससे पॉजिटिविटी मिलती है। इसी के साथ मैं भी वीडियो को एंड करती हूँ। I hope video पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। और और भी जो लोग इस तरह के जो औरतों को ही औरतें होकर बदनाम करती हैं, गलत तरीके से पोर्ट्रे करती हैं, उनको प्लीज़ स्टॉप लगाइए। जो मेरी भी ऑडियंस है या कोई भी है जिन तक मेरी वीडियो पहुँच रही है, उनको कमेंट बॉक्स में ही उनकी औकात दिखा देनी चाहिए। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।